मथ्य प्रदेश सरकारी समीति कर्मचारी महासंग के बैनर तले जिले भर में कर्मचारी कलेक्टर कारेले इस्थित बालाजे मंदिर में अनिश्चित कालिन हर्ताल पर बैठे हुए हैं कलेक्टर कारेले में इनके द्वारा की जा रही अनिश्चित कालिन हर्ताल का आज नौवा दिन है और आज कर्मचारी द्वारा हाथ पर काली पट्टी बांध कर विरोध प्रदर्शन किया गया जानकारी के लिए बता दे कि सरकारी समीतियों के कर्मचारियों द्वारा अपनी मांगों को मनवाने के लिए कलम बंद आंदोलन पूरे मध्धी प्रदेश में किया जा रहा है जिससे समस्त शार्ष की उचित मुल्ली की दुकाने वसाहकारी संस्थाएं पूर्ण रूप से बंद है इस आंदोलन से आम नागरिकों और शार्षन प्रशार्षन को परेशानी का सामना भी करना पड़ रहा है लेकिन कर्मचार्यों द्वारा अपनी मांगों को लेकर विरोध प्रदेशन किया जा रहा है रोजाना नए नए तरीकों से विरोध प्रदेशन जारी है यूनियन के संगरक्षक कैलाश चंद्र पारशर्ण ने जानकारी देते हुए बताया कि जब तक सरकार द्वारा हमारी मांगे नहीं मानी जाएंगी तब तक यहाँ अनिश्चित कालिन हर्ताल जारी रहेगी और आने वाले दिनों में पकोड़े तलकर रेली निकालकर भीक मांगकर नए नए तरीकों से रोजाना प्रदेशन किया जाएगा ताकि सरकार हमारी मांगे पूरी कर सके इसका भी हमें खेद है परन्तों हम क्या करें हमारा वेतन बहुत कम है और हम लोगों पर उपर से दबाव भी आ रहा है अभी एक सोसाइटी वाले करमेचारियों को अधिकारियों ने नोटिस दिया कि आपकी जवाबदारी होगी और हमने भी उसका प्रति उतर दिया है यहीं की निमत जिले की सोसाइटी का मतलब यह हमारा के कुल मिला करके हमका हमारा मेतन का निर्दान हो वेतन शेनी का निर्दान हो और जब तक यह नहीं होगा तब तक मध्य पर देश की 4526 सोसाइटियो में 55,000 करमचारी हरतार पे रहेंगे और हम हड़ेंगे नहीं किसी की अभी दबाव से हमारी वेकता है एकता से हम आगे बढ़ेंगे और अपकी बार हार पार की लड़ाईए 17 साल से जो हम मांग करते चले आ रहे हैं इसली सरकार यह सरकार वो सरकार हर समय हमें बरगला करके जूटे आश्वसन देखर के हम करमचारियों की स्ट्राइक जो है उसको हम करमचारियों को वहां से अलग कर दिया जाता है और अब हमारी जो उपर बोपाल बात्ची चल रहे है मासंगी अधिकारी और सरकार यह कि रहे हमें दो महीने का टाइम चाहिए हमने जब एक महीने पहले अल्टिमेटम दिया तो सरकार और सरकार निंद निकाल रही थी क्या उस समय उनको यह समय कर देना था अब के रहा हमें दो मेने का टाइम चाहिए फिर दो मेने बाद चुनावा जाएंगे आचार सहीता लग गई अभी एसमा लगा देंगे ऐसा होगा हम हड़ेंगे किसी आलत में जब तक हमारी एक ही मांग मातफून मद्यपरदेश चास की करमचायडियों के मान से वेतन मान हो जिस परकार के वेतन चेडी एक, बो, और त्रति और चतुर्त सेनी का मानते हैं कम से कम इदना तो माने हमको वह दिए मानने के लिए तयार नहीं मद्यपरदेश सभी कम मतलब दे रहे हैं तो यह हमारा शोशन हो रहा है और इस शोशन के खिलाब हमने आवाज उठाइए हम चाहिए जो हो जाए किसी भी दिले में हर्ताल आदेगी नहीं है और आज नोगा दिन है और आज अमने काली पट्टी बांध करके प्रदेशन किया है आगे हमारा जी उजना है कि हम अर दिन्लग नहों के प्रदेशन करेंगे हम यहां रेली भी निकालेंगे जिसकी विदियो तनमती लेंगे भी दीग भी बागेंगे यह सारी पकोड़ों भी सब द्रेंगे परन तो हमारी आवाज जो है शासन तक पहुंचा के रहें गए उसमें काम आएगा कमिशन का आर्थ यह है कि सोसाइटिक का फंड होता है वो जमा होना वो कमिशन दूंभ वह भी नहीं दे रहे है यह तो तो करमचारियों को उससे कोई लाब नहीं है कर्मचारियों को यह है कि जो सेवानियम नया बनाया है उसके अंदर उस कंडिका के अंदर लाभानी सब्द जो लिखा है कि जो सोसाइटी लाभ में है उसको यह सेवानियम लागू हो और जो हानी में हो उसके नहीं हो तो हमारी यह भी मांग है कि लाभानी सब्द उस सेवानि प्रदेश कारिकानी सदस्ट जिला यूनियन का सवरक्षक्त